नमस्कार, Gharelu Upchar में आपका स्वागत है। कहीं भी रहें, खुशहाल रहें और अपने स्वास्थ्य के ऊपर पूरा पूरा ध्यान दें। दोस्तों, अगर कौरवों के पास थोड़ा भी समझदारी होता, अगर पांच गांव भी वो दे देते तो मुरली वाला महाभारत नहीं कराता। लेकिन थोड़ा ही समझ जो है महाभारत बन गया। तो दोस्तों, यह समझदारी आज से नहीं, आज से चली आ रही है। ना समझ के कारण विनाश भी होता है। तो दोस्तों, समझदारी को रखना बिल्कुल ज़रूरी है और थोड़े थोड़े में कहीं उलझ जाना बिल्कुल गलत काम है। तो दोस्तों, चलें हम इस वीडियो में आज एक तुलसी के पौधे के द्वारा जबरदस्त प्रभावशाली टोटका उपाय दे रहा हूं, जिसके करने से जीवन में किसी प्रकार का संकट पैदा नहीं होता है। अगर पैदा होने वाला भी है तो वह आते आते समाप्त हो जाता है। आपके लिए बिल्कुल वह जो है ना के बराबर है। और जीवन में सभी प्रकार के सुख सुविधाएं आसानी से मिलती रहती है। तो अगर आप चाहते हैं कि ऐसा ही हमारे साथ और जीवन में हो, तो आप इस वीडियो को ध्यान से सुनें और इस टोटका प्रयोग को अपनावें और सुखी जीवन को बनावें। तो दोस्तों, तुलसी के पौधे से सभी लोग परिचित हैं। यह तुलसी के पौधे लोग अपने घरों में, आंगन में, अपने घर के सामने लगाते हैं और इनका पूजा पाठ करते हैं। तो दोस्तों, हिंदू शास्त्र, हिंदू धर्म के शास्त्र में तुलसी के आठ नाम बताए गए हैं, जैसे वृंदा, वृंदावनी, विश्व पूजिता, विश्व पावनी, पुष्पसरा, नंदनी, तुलसी, कृष्ण जीवन। दोस्तों, यह तुलसी के आठ नाम हैं। अब यहाँ आपको ध्यान ध्यान देने जोग वाली बात है। अगर सुबह तुलसी के पौधे पर जल चढ़ाते समय इनका नित्य नाम लिया जाए तो जीवन में कोई भी संकट, कोई भी अभाव नहीं रहता है और उसे सभी तरह के भौतिक सुख सुविधाएँ प्राप्ति होती रहती है। तो दोस्तों, कहने का अर्थ ये है कि आप जब तुलसी के पौधे पर जल चढ़ाते हैं तो जो मैंने आठ नाम बताया, ये आठों नाम को जल चढ़ाते समय लेना है। उसके बाद आप देखिए आपका सुख और सुविधा क्या होगा, कैसे बदल जाएगा। तो दोस्तों, जीवन को सुख सुविधा से भरपूर बनाना है, संकट से बचना है तो आप इस जो है छोटे से प्रयोग को करके बहुत सारे जो है आप जो है लाभ को प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त और आगे भी इसी तरह से आपको हम वीडियो देते रहेंगे और घर बैठे लाभ को प्राप्त कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।